मसलमानों को से बहुत दिक्कत नहीं होती इन न्र2 से मिलाने के पाद जो है एक दिक्कत की बात है मसलमानों के साथ लेकिन देश की करे मंत्री बार बार यह कह रहे है कि ये बिल जो है नागरिक्ता देने के लिए ना कि छीनने के लिए फिर ऐसा विरोध पर देशन के लिए दूद का जला मठा फूक के पीता है ये सही है कि ये नागरिक्ता देने वाले बिल है ये छीनने वाला बिल नहीं है मैं ग्रहमंतरी की इस बात से सहमत हूँ देकिन उन उनकी मंशा पे शक होना लाजमी है और उनका ट्रेक रिकार्ड भी मुस्लमानों को और दूसरे बीसी के लिए अच्छा नहीं रहा है उसकी वज़ाते डर पैदा हुआ है पूरे देश में काफी विरुद प्रदेशन हो रहा है शाहिन बाग आजमगाट चैल लखनाओ का घंटा घर हुआ हर जंगां बैंगलोर से लेके हैदराबाद तक विरुद प्रदेशन हो रहा है लेकिन ग्रह मंत्री जी कहा रहे हैं कि हम एक कदम भी पीछे नहीं हटेंगे बहुत ही घलत तरीके से उन्होंने ये बात कहिए कि हम पीछे नहीं अटेंगे डिमोकरेसी में आगे पीछे होया जाता है और यह भासा गुंड़ई की भासा है इसे देश को कबूल नहीं करना चाहिए केंद्र सरकार को मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि केंद्र सरकार मनमाने ढंग से अपने गिंती के बलबूते इस तरह का कानून लेकर ना है भारत को बनाना स्टेट ना बनाए हम एक हिंदू पाकिस्तान भारत में नहीं चाहते हैं हम यहां कट्टरवात इस तरह क्या बेद भाव वाला रविया हम नहीं चाहते हैं हम चाहते हैं कि देश के लिए जैसे हमने जाने दी आजादी के पहले हम आज भी देश के साथ हैं और हमारे साथ बराबरी की बातें की जाएं ना कि हमारे साथ बेदाओ किया जाएं इस पुरेटिस में किन दलों का समर्थन मिल रा है यहाँ पर देखिए राइटिस्ट विंग या आरेसेस की जो तंजीमों के अलावा जितनी तंजीम Wan कांगरेसी भी हैं यहाँ पर आपवाले भी हैं क exchanged party भी लोग है गोया कि सभी आलमा काउंसिल के लोग हैं माई हैं के लोग हैं सारे लोग यहाँ हुए हैं पहली बार मैं इसको फोकस करना चाहूंगा और आप से कहूंगा इस बात वाइलाइट के रिए ये पहली मिटिंग है जहां हमारे शेहर के महलों के पसमांदा तपके के लोग जो हिलते नहीं थे वो लोग भी इस पोर्टेस्ट में शामिल हुए है और औरतें जो है अपने आप चल के आई हैं बुलाई नहीं गई हैं ये इस मजमे की इस मिटिंग की सबसे बड़ी खुबसूरती है कि पहली बार भी लोग आएं हैं इस बार इसमें बहुत बहुत शुक्रिया